तो अगर आप 2021 में CSC Center खोलना चाहते हैं तो इसका कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में दिखाने वाला हूं। आप सभी को पता ही होगा, अगर आप एक CSC Center लेना चाहते हैं तो सबसे पहले आप लोगों को TEC registration करना पड़ता है, तभी जाकर आप CSC के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे। इसके बाद ही आपको csc id मिलेगा। CSC Center लेकर आप बहुत सारे काम कर सकते हैं। CSC कॉमन सर्विस सेंटर से बहुत सारे सर्विसेज है जिसे आप प्रोवाइड कर सकते हैं कस्टमर को, और इसमें आपको अच्छा खासा इनकम देखने को मिलेगा। csc id लेने के लिए सबसे पहले तो आप लोगों को TEC registration करना पड़ता है। इसका कंप्लीट तरीका इस वीडियो में दिखाने वाला हूं, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा कंप्लीट जानकारी लेने के लिए। तो सबसे पहले हम इस वेबसाइट को ओपन किए हैं। इस वेबसाइट का लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। TEC registration करने के लिए TEC यानी टेली सेंटर इंटरप्रेनर कोर्स, इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। इसके बाद ही आप CSC के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम TEC registration करके आप लोगों को दिखाएंगे। इस वेबसाइट में आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉगिन विथ अस, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो यहाँ लॉगिन करना है, और अगर आप पहली बार आए हैं CSC Center लेना चाहते हैं, ओपन करना चाहते हैं, तो यहाँ रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स फिलअप करना होगा। तो जैसे कि यहाँ पर आप अपना फर्स्ट नेम डालेंगे, ये सारे डिटेल्स आप अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग डालेंगे। जो भी आपके आधार कार्ड में नाम, एड्रेस जो भी है वही यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर आप अपना नाम डालेंगे, यहाँ पर अपना एक मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आप अपने फादर, मदर या गार्जियन का नाम डालेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट करना है। नीचे यहाँ पर आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस डालना है, जो भी आपका परमानेंट एड्रेस है वही आप यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद नीचे यहाँ पर आप अपना जेंडर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर कैलेंडर आइकन पर क्लिक करके आप अपना डीओबी सेलेक्ट करेंगे, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको अपना एक फ़ोटोकॉपी अपलोड करना होगा। फ़ोटो पासपोर्ट साइज में होना चाहिए और जिसका मैक्सिमम साइज 50 के बी तक ही होना चाहिए, 50 के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर ये जो कैप्चर दिया हुआ रहेगा वही कैप्चा यहाँ पर भरेंगे। इसके बाद यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। TEC registration करने के लिए आपको लगभग पंद्रह सौ रुपया का पेमेंट करना पड़ेगा। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम पेमेंट गेटवे में आ चुके हैं। यहाँ पर हमको चौदह सौ उनासी रुपया का पेमेंट करना पड़ेगा TEC registration के लिए। तो यहाँ पेमेंट करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, आप क्रेडिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं, debit card, net banking, UPI, और भारत क्यूआर कोड के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर हम नेट बैंकिंग सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर स्टेट बैंक हम सिलेक्ट करेंगे। जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक का नाम यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन करके पेमेंट कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली पेमेंट कर दिया है। पेमेंट करने के बाद यहाँ पर टीएससी यूज़र नेम मेरा जनरेट हो चुका है। ये टीएससी यूज़र नेम हम कॉपी करके रख लेंगे। इसके बाद चलिए हम इस टीएससी यूज़र नेम से लॉगिन करके आप लोगों को दिखाते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम फिर से होम पेज में आ चुके हैं TEC registration के वेबसाइट के होम पेज पे और यहाँ पर फिर से लॉगिन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करेंगे और जो भी टीएससी नंबर अभी हमने कॉपी करके रखे हैं उसे यहाँ पर पेस्ट करेंगे और पासवर्ड में हम अपना मोबाइल नंबर डालेंगे। रजिस्ट्रेशन करते टाइम जो भी आप मोबाइल नंबर डाले हैं वही आपका पासवर्ड रहेगा। तो यहाँ पर वही मोबाइल नंबर डालकर लॉगिन करके आप लोगों को दिखाते हैं। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने सक्सेसफुली लॉगिन कर लिया है। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं टीसी का डैशबोर्ड आप लोगों को सबसे पहले कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको डैशबोर्ड का ऑप्शन और लर्निंग का ऑप्शन और असेसमेंट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबसे पहले आपको असेसमेंट में 10 असेसमेंट मिलेगा, दसों असेसमेंट आपको कंप्लीट करना होगा। इसके बाद ही आप CSC के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे। असेसमेंट जब तक कंप्लीट ना हो तब तक आप CSC के लिए रजिस्ट्रेशन ना करें, क्योंकि आपका CSC registration रिजेक्ट भी हो सकता है। तो सबसे पहले आप असेसमेंट कंप्लीट करेंगे। असेसमेंट कंप्लीट करने के लिए यहाँ असेसमेंट पर क्लिक करेंगे। हमें 10 असेसमेंट मिला था, हमने दसों असेसमेंट कंप्लीट कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी असेसमेंट मेरा कंप्लीट हो चुका है। आप अगर टीएससी में पहली बार लॉगिन करेंगे तो यहाँ असेसमेंट पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक लॉक आइकन देखने को मिलेगा, उसे आप क्लिक करेंगे और ये 10 असेसमेंट कंप्लीट करेंगे। हर असेसमेंट में आपको 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हर क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको 6 मिनट टाइम दिए जाएंगे। हर 6 मिनट के अंदर आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना होगा और इस प्रकार से आप अपने असेसमेंट को कंप्लीट करेंगे। कंप्लीट करने के बाद आप CSC के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, csc id के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। csc id के लिए कैसे रजिस्ट्रेशन करना है इसका नेक्स्ट वीडियो आने वाला है। तो इस प्रकार से आप CSC लेने के लिए टीएससी का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो की जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी और वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही हमारे इस चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी और भी आने वाली न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।